ओके, तो ये वीडियो जो है एक थ्योरी वीडियो होने वाला है और इस वीडियो का आइडिया यार मुझे ना एक साल पहले आया था, लेकिन फिर मैं इस वीडियो को जो है भूल गया था। मैं सोचा था यार बनाऊंगा बनाऊंगा और फिर ये रह गया बनाते बनाते। फिर मुझे आज मेरे भाई ने याद दिला दिया। एंड आज हम बात करने वाले हैं ज़ोरो से भी बड़े वाले भटकती आत्मा के final destination के बारे में। आखिर Zunesha का मोटिव क्या है? Zunesha ये जो हाथी है या हथनी है, because इसका जेंडर फीमेल है जहां तक मेरे को पता है, ये जो है पूरे न्यू वर्ल्ड में भटकती रहती है। एंड हमें ये बताया गया है कि वर्ल्ड सेंचुरी के टाइम पे इसको जो है सजा दिया गया था, प्लस इसका कहीं पर डेस्टिनेशन है, लेकिन ये चले जा रही है चले जा रही है, लेकिन अभी तक पहुंची नहीं है। बट एट the end जब one piece एंड होगा तो हमें पता चल जाएगा उसका डेस्टिनेशन क्या है, लेकिन थ्योरी के हिसाब से अंदाजा लगाते हैं कि उसका डेस्टिनेशन क्या है। साथ ही साथ एक और बात तुम सभी सुन लो, इस थ्योरी को देखने से पहले एक बात मैं क्लियर कर देना चाहता हूं कि इस थ्योरी के लिए तुम्हारे तीन आर्क्स जो one piece के हैं वो जो है बढ़िया से क्लियर होना चाहिए। फर्स्ट स्काइपिया आर्क, अब जो है हो सकता है जिन लोगों ने स्काइपिया आर्क को स्किप मारा है ना, उनके दिमाग में आ रहा होगा भाई मैंने तो स्काइपिया आर्क स्किप कर दिया, लेकिन फिर भी देख लेना, क्या पता समझ में आ जाए। मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हें समझ में आए, और अगर नहीं आए तो तुम्हारी गलती है क्योंकि तुमने स्काइपिया आर्क नहीं देखा है। साथ ही साथ सेकंड जो है वो है जो आर्क और थर्ड वानो कुनी। आओ चलो टॉपिक पे आते हैं। अब देखो Zunesha जो कि ये बड़ी सी हाथी है या हथनी है, जो भी है, हाथी तो है, एलिफेंट है ना, ये जो है चलती रहती है। प्लस इसके पीठ के ऊपर है जो आइलैंड, एंड अगर तुमको जो आइलैंड जाना है तो तुम्हारे पास वीवरे कार्ड होना चाहिए यहाँ का, वरना तुम नहीं जा सकते हो। साथ ही साथ जो आइलैंड जो है एक जगह पे नहीं रुकती है, हाथी चलती रहती है, जिस वजह से जो है यहाँ पर कोई कब्जा इतनी आसानी से नहीं कर पाता है। हाँ, जिनके पास वीवरे कार्ड है वो लोग यहाँ पर आ जाते हैं। और देखो वर्ल्ड गवर्नमेंट से इतने सालों से छिपी हुई क्यों है ये वाला जो आइलैंड है, क्योंकि ये चलती रहती है, एक जगह पे टिकेगा तब ना वर्ल्ड गवर्नमेंट इसके ऊपर कब्जा करेगी। प्लस जो आइलैंड में भी एक रोड पॉनिक्लिफ है। अब देखो Zunesha हमें जो है रिसेंटली हमें मांगा चैप्टर में दिखाया गया था वानो आर्क वाला, और वहां पर जो Zunesha आई थी वानो आर्क में, लेकिन क्यों आई थी, क्या करने आई थी, ये बात हमें बिल्कुल नहीं बताया गया। हाँ, जैसा देख के लग रहा था भाई आ करके शायद जॉय बॉय जो रिटर्न किया है उसको देखने आई थी, वरना और कुछ तो हुआ नहीं। साथ ही साथ अगर तुम मान लो Zunesha के ऊपर हमला कर देते हो तो भी ये हाथी इतनी बड़ी है जो कि तुमको फुटबॉल बना सकती है, लेकिन फिर भी ये कुछ नहीं करेगी जब तक इसको ये चूतिया बच्चा कमांड ना दे। हाँ, अभी ये बच्चा जो है बड़ा हो चुका है, वो बात अलग है, because इसको सजा दिया गया था। अब ये सजा जो कुछ भी हो, ये 800 साल पहले वर्ल्ड सेंचुरी के टाइम पे दिया गया होगा, लेकिन ये हाथी एक तरह से जॉय बॉय की जो है नाकामा है और ये बहुत पहले से है। अब देखो यार, एक और बात मैं बता देना चाहता हूँ कि आज जो है मकर संक्रांति का टाइम है जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हो सकता है आज ये वीडियो तुमको देखने को मिल जाए, और अगर नहीं रेडी होता है तो कल तुमको देखने को मिलेगा। लेकिन जो कुछ भी हो, बैकग्राउंड में बहुत ज्यादा हो सकता है हल्ला तुमको सुनने को मिले, because Makar Sankranti का टाइम है। और अगर तुम झारखंड से बिलोंग करते हो तो हाँ, झारखंड का ये मुख्य त्योहार की तरह इसको मनाया जाता है, तो हल्ला गुल्ला होना आज के दिन तय है, आज किसी को मना कर भी नहीं सकते। तो इस वजह से इस चीज को जो है इग्नोर मारने का कोशिश करना। खैर back to the topic, Wano arc में जो है जब Zunesha आई थी एंड लूफी और काइडो का फाइट चलता है, जहां पर विनर डिक्लेयर किया जाता है लूफी को। प्लस अगर तुमने मांगा चैप्टर रीड किया तो वहां पर जब मोमोनोस्के डिसाइड करता है कि वानो के गेट्स को वो अभी नहीं खोलेगा, उसके बाद से जो है Zunesha चली जाती है। तो यहाँ पर जो है मैं जब रीड किया था तो मेरे को लगा था, अगर तुमने मेरा मांगा चैप्टर वाला वीडियो देखा है तो मैंने कहा था कि हो सकता है ये गेट्स खुलने से Zunesha का कोई लेना देना हो, because कुछ ना कुछ Zunesha का काम होगा। और मोमोनोस्के जब डिसाइड करता है कि गेट्स अभी वो नहीं खोलेगा तो उसके बाद जो Zunesha चली जाती है, क्योंकि जब गेट्स खुलने का काम ही नहीं है तो Zunesha क्या करेगी, और Zunesha वापस आएगी जब गेट्स खोले जाएंगे। खैर अब मैं थोड़ा आना चाहूंगा स्काइपिया आर्क के तरफ, वानो में दोबारा से जाएंगे बाद में। स्काइपिया में देखो, स्काइपिया आर्क देखा है अगर तुमने ना ध्यान से तो तुमको पता होगा कि जो स्काइपिया आइलैंड है वो जो है पहले जाया आइलैंड का पार्ट हुआ करता था। एंड स्काइपिया आर्क से पहले जाया आर्क आता है छोटा सा, जहां पर ये स्प्रिंग वाला बेलमी हमें देखने को मिलता है। प्लस स्काइपिया आर्क और जाया आइलैंड में ही हमें जो है अच्छे से पता चलता है कि अगर तुम स्काइपिया आर्क और जाया आइलैंड को दोनों को मिला दो, सॉरी मैं स्काइपिया आर्क बोल गया, स्काइपिया आइलैंड और जाया आइलैंड को दोनों को अगर तुम मिला दो तो ये एक स्कल का शेप ले लेता है। साथ ही साथ इसके अगर तुम राइट I में देखो तो सैंडोरा है, लेकिन लेफ्ट आई वाला पार्ट मिसिंग है। अब देखो तुम्हें क्या नहीं लगता है कि इस लेफ्ट आई वाले हिस्से में भी कुछ तो होना चाहिए, because एक साइड जब सैंडोरा है तो दूसरे साइड भी तो कुछ ना कुछ होना चाहिए ना। मेरे थ्योरी के हिसाब से जो ज़ोउ आइलैंड है ना, Zunesha जो अपने पीठ पे लेके घूमती है, ये आइलैंड जो है इस खोपड़ी का लेफ्ट आई वाला हिस्सा है। प्लस ज़ोउ आइलैंड का स्ट्रक्चर भी तुम जरा ध्यान से देखो, थोड़ा गोल टाइप का है, एक आंख के शेप के जैसा, तो देख के भी ऐसा लगता है कि हो सकता है। साथ ही साथ ये जो हाथी है, ये हाथी भी कोई छोटे साइज की नहीं है, बहुत बड़ी हाथी है और इसके लंबे लंबे पैर है और इसके पैर इतने लंबे हैं कि ये समुंदर में ये चल सकती है और समुंदर में चलने के बावजूद इसका साइज इतना बड़ा हमें समुंदर के बाहर दिखाई देता है। तो भाई सोचो ये हाथी क्या स्काइपिया या जाया आइलैंड जो भी कहना चाहो कह सकते हो, ये स्कल शेप का लेफ्ट आई वाला जो हिस्सा है ज़ोउ आइलैंड को लेके नहीं घूम सकती क्या? घूम सकती है। प्लस इसको पनिशमेंट दिया गया था 800 साल पहले। अब देखो वर्ल्ड सेंचुरी 800 साल पुराना है, उससे मतलब पीछे, तो उस टाइम पे जब इस हाथी को सजा दिया गया था एंड रेड लाइन जो है एग्जिस्ट करता था भाई, रेड लाइन बहुत पहले से एग्जिस्ट करता है। ये बहुत सारे लोगों को लगता है कि रेड लाइन जो है 800 साल पहले बिल्कुल भी नहीं था, ऐसा नहीं है, रेड लाइन था हजार साल पहले तक था, इतना हमें पता है, क्योंकि लुनारियन जो स्पीसीज है जिन्हें गॉड ऑफ फ्लेम्स कहा जाता है, इनका घर हुआ करता था रेड लाइन, तो मतलब ये बहुत पहले से था। अब Zunesha को पनिशमेंट दिया गया एंड उस पनिशमेंट के वजह से Zunesha जो है एक जगह पे नहीं रहती है, वो चलती रहती है एंड इसके पीठ पे है जो आइलैंड। प्लस हमें एक और बात पता है कि इसका एक डेस्टिनेशन है। साथ ही साथ ये हाथी इतनी बड़ी है, ये खुद को प्रोटेक्ट कर सकती है, लेकिन फिर भी ये खुद को प्रोटेक्ट नहीं करेगी जब तक ये कोजुकी क्लैन वाला, because हम कोजुकी क्लैन ही बोलेंगे क्योंकि मोमोनोस्के का कमांड ये सुनती है, लूफी भी इसको कमांड नहीं दे सकता, ये बात याद रखना, मोमोनोस्के का ही ये कमांड सुनती है। तो हम मान लेते हैं कि ये कोजुकी क्लैन वालों का ही शायद कमांड सुनती हो एंड इसी वजह से जो है मोमोनोस्के का ये बात सुनती है एंड मोमोनोस्के अगर कमांड करे तो जाके ये जो है खुद को प्रोटेक्ट करेगी। अब देखो ये हाथी पिछले 800 सालों से न्यू वर्ल्ड में चल रही है। भाई 800 साल इतनी बड़ी हाथी जो चल रही है बहुत होते हैं, तुम एक वर्ल्ड का आधा हिस्सा कवर कर लो। अब देखो भाई one piece वर्ल्ड जो है ना, इसका जो अर्थ है उसके आधे हिस्से को कहते हैं और आधे हिस्से को पैराडाइज कहते हैं। तो क्या तुम्हें नहीं लगता है कि ये जो हाथी है इसको एक्चुअली में न्यू वर्ल्ड में जो ये जो चल रही है एक्चुअली में ये गलत चल रही है। एक्चुअली में इसको जो है जो आइलैंड को अपने पेट में उठा करके जाना है स्काइपिया, लेकिन स्काइपिया जो है वो तो रेड लाइन के दूसरे साइड आता है, पैराडाइज के साइड में। अब देखो वानो कुनी में ये शायद इसलिए आई होगी क्योंकि उसे शायद पता होगा, क्योंकि भाई ये बहुत साल पहले से है तो उसको पता होगा कि जो एंशिएंट वेपन प्लूटॉन है उसको जो है वानो कुनी में ही छिपाया गया होगा और ये हो सकता है। एंड वो यहाँ पर इसलिए आई क्योंकि उसको एक बात तो पता था कि जॉय बॉय आने वाला है, वरना फिर उसको क्या ही काम था यार यहाँ करके। या फिर ऐसा हो सकता है उसको लगा होगा कि इस टाइम पे वानो के गेट्स खुलेंगे एंड जब जॉय बॉय आया था तो ये भी बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो गई थी। लेकिन जब मोमोनोस्के ये डिसाइड करता है कि वो वानो के गेट्स को अभी नहीं खोलेगा, जिसके बाद वो चली जाती है, तो हो सकता है कि उसको लगा होगा कि एंशिएंट वेपन प्लूटॉन को अब निकाला जाएगा, जिसके बाद जो है रेड लाइन को उड़ाया जाएगा। क्योंकि देखो हम सबको पता है एंशिएंट वेपन प्लूटॉन कितना ज्यादा पावरफुल है, वो वन शॉट में एक आइलैंड को तबाह करने की ताकत रखता है। तो हम मान सकते हैं कि एंशिएंट वेपन इतने ज्यादा पावरफुल हैं कि वो रेड लाइन तक को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। और अगर रेड लाइन डिस्ट्रॉय होता है तो इसमें Zunesha का फायदा क्या है, वो आराम से चल के उस पार जा सकती है। हाँ तो यही था आज का वीडियो और यही थ्योरी है। अब देखो यार तुम सब अपनी राय जो है इस थ्योरी को सुनने के बाद कमेंट बॉक्स में दे सकते हो, तुमको जो भी कहना है इससे रिलेटेड जो है कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो एंड इंस्टाग्राम पे फॉलो कर रहे हो तो फॉलो कर सकते हो और साथ ही साथ लाइक सब्सक्राइब करना वो फॉर्मेलिटी भी पूरा कर देना यार, वो तुम सबका मन है। तो यार मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, फिलहाल के लिए बाय।